नमस्कार आप देख रहे हैं गिताश टीवी प्रस्तुत है समच्चार रानी चेरी गाउ में प्रखन कर्मी बनकर महिला से 10,000 रुपे ठगी कर अग्यात युवक फिल्मी अंदास में हुआ फरार चिनिया से हेमंद कुमार के रिपोर्ट चिनिया प्रखन के रानी चेरी गाउ निवासी दुखे सिंग तथा उसकी पत्नी मानती देवी से प्रखन कर्मी बनकर 10,000 रुपे ठगी कर अग्यात व्यक्ती फिल्मी अंदास में फरार हो गिया बुक्त भोगी मानती देवी ने बताया कि सुबहा दो व्यक्ती मेरे घर पर पहुचे उस समय हम दोनों पति-पत्नी घर पर ही थे दोनों व्यक्ती आकर हम लोगों से बोले कि हम लोग प्रखन के पतादिकारी हैं कहा कि आप लोगों को पी-म आवास मिला हैं इसे अभी तक धलाई नहीं किये हैं 10,000 रुपए के साथ आधार कार लेकर फोटो खीच वालों नहीं तो जेल चले जाओगे हम लोग फोटो लेने आए हैं इसके बाद हम दोनों पति-पत्नी डरकर घर में रखे आधार कार एवं 10,000 रुपए लेकर किया हैं तता पैसे हाथ में लेकर इं तो उस पर वे अध्यात व्यक्ति बोले कि कल हम लोग फिराएंगे फोटो के लिए ये कहते हुए विलोग बाइक पर बैटकर रनपुरा के और भाग गए अगल बगल के लोगों से कहने के बाद लोग मोटर साइकल से पीछा करने लगे लेकिन पता नहीं चल पाया वे दोन तही गरीब परिवार से हैं जिने ठक कर फिल्मी अंदाज में अग्यात व्यक्ति फरार होते हैं वहीं प्रखन में संजय राम नाम का कोई भी प्रखन कर भी नहीं है भुक्त भोगी के घर पहुचने पर लोगों ने बताया कि चिरका गाउं में भी जाकर कुछ लोगों से ठकने की कोशिश की वे दोनों अज्यात व्यक्ति की इस काम को किये शेत्र में ठकी करने का एक नया तरीका आने पर लोग सहमें हुए हैं एवं भुक्त भूगी कर रो रोकर बुरा हाल है क्या हुआ आपके साथ पहले आया ना आयत उकर बाद उहां जहाने लगा कि एक अथिक आ रहा है कि अधी तक लगवने क्यों नहीं ढाले हैं ति आतों में करवाई कर वाई अथिक किया जाएगा तो क्या को लोग थे दूज यह तो का बोले फिर आके आके चले पर जाज करे चले कि अधिक आपकर को पाद किया कि यह तो समस्के पाद क contenido तक पार चार ना में पादा करलेव यह थिरा वरत मांने आपका क्या नाम है आपका क्या नाम है दुखी सेंटर आईश्मान भारत मुखे मंत्री जन अरोगे योशना की तहत मुफ्त इलाज एम आपरेशन की सुविधा उपलब्ध है लाल और पीला राशनकार्ट की हगदार होंगे आईश्मान योशना की हकतार प्रति परिवार पांच लाग रुपी तक का प्रतिवश मुफ्त स्वासिव लाप विशेश जानकारी के लिए संपर्क करें एम जेम हॉस्पिटल एंड रिसर्स सेंटर नवादा मोड दुर्गा मंडप के सामने गडवा जारखन